सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel HPGK hub और बेल आइकन को प्रेस करें इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने।
डिस्कस करेंगे 5000 प्लस क्वेश्चन की सीरीज जो हमने स्टार्ट की है। ये History सेशन है जिसमें हम कवर करेंगे सिंधु घाटी से हर एग्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्न। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और यहाँ से प्रश्न 100% एग्जाम में पूछे जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विहान और आप देख रहे हैं HPGK अब यूट्यूब चैनल। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, सिंधु की घाटी सभ्यता में सर्वप्रथम घोड़े के अवशेष कहाँ मिले हैं, यानी कि घोड़े के प्रमाण कहाँ से मिले हैं दोस्तों? तो आपको याद रखना है सुरकोटड़ा, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। अगर क्वेश्चन आपको इस टाइप का आता है और वहाँ पे आपको सुरकोटड़ा ऑप्शन में नहीं दिया गया है तो आपको साथ में याद रखना है कालीबंगा और लोथल से भी दोस्तों घोड़े के प्रमाण मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। सिंधु की घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो इनका जो मुख्य व्यवसाय था व्यापार था, और जो सबसे ज़्यादा ये व्यापार करते थे दोस्तों वो कपास का व्यापार करते थे। और जो ग्रीक लोग थे वो कपास को किस नाम से बुलाते थे दोस्तों? तो आपको याद रखना है सिंडोन। डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से बनता है, ग्रीक लोग कपास को किस नाम से बुलाते थे? तो आपको याद रखना है सिंडोन। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। हड़प्पा की सभ्यता किस युग की सभ्यता थी? तो आपको याद रखना है कांस्य युग, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। सिंधु की घाटी सभ्यता में घर किससे बने होते थे? तो आपको याद रखना है ईंटों से, पक्की ईंटों से बने होते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। हड़प्पा के लोग कौन सी फसल में सबसे आगे थे? तो जैसे कि मैंने आपको क्लियर किया कपास, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। हड़प्पा की सभ्यता की खोज सर्वप्रथम किसने की? तो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा दयाराम साहनी। सिंधु सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह कौन सा था? तो आपको याद रखना है लोथल, ये गुजरात में है। और डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं दोस्तों कि लोथल कहाँ पे था? गुजरात में था। और साथ में अगर आपको क्वेश्चन इस टाइप का आ जाता है कि सूत कांगेडोर कहाँ पे था, तो ये दोस्तों आपको याद रखना है पाकिस्तान में है आज, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चन इस टाइप का आता है कि रंगपुर कहाँ पे था दोस्तों, तो ये था दोस्तों आपको याद रखना है गुजरात में। और लोथल तो दोस्तों आपको क्लियर ही होगा, ये भी गुजरात में था। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। सिंधु की घाटी सभ्यता का स्थल कालीबंगा किस प्रदेश में है? तो जैसे कि दोस्तों मैंने आपको क्लियर किया राजस्थान में है। हड़प्पा की सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई है? 1921, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। नखली स्थान सिंधु सभ्यता के किस स्थल को कहा गया है? तो आपको याद रखना है नखली स्थान दोस्तों मोहनजोदड़ो सभ्यता के स्थल को कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। हड़प्पा की सभ्यता में हल से खेत जोतने का साक्ष्य कहाँ पे मिला है? यानी कि जो हल जोते जाते थे इसके प्रमाण कहाँ से मिले हैं? कालीबंगा राजस्थान, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। सैंधव सभ्यता की ईंटों का अलंकरण किस स्थान से प्राप्त हुआ है? यानी कि जो पक्की ईंटों जो मिली हैं दोस्तों, बिल्कुल इसका सही आंसर होगा कालीबंगा राजस्थान से मिली है। आगे चलेंगे और इस टाइप के क्वेश्चन दोस्तों डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं।
सिंधु की सभ्यता में एक बड़ा स्नान घर कहाँ से मिला है? तो आपको याद रखना है मोहनजोदड़ो से मिला है, बिल्कुल सही आंसर होगा। मोहनजोदड़ो को एक अन्य नाम से भी जाना जाता है, तो आपको याद रखना है मृतकों का टीला किसको जाना जाता है? मोहनजोदड़ो को ही जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। सैंधव स्थलों के उत्खनन से प्राप्त मोहरों पर किस पशु का प्रकीर्ण सर्वाधिक हुआ है? यानी कि जो मोहरें प्राप्त हुई हैं वो किस आकृति में प्राप्त हुई हैं, उन मोहरों के ऊपर कौन सी आकृति थी दोस्तों? तो आपको याद रखना है बैल, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? तो आपको याद रखना है लोथल, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। और दोस्तों जिन्होंने इंस्टाग्राम फॉलो नहीं किया है वो इंस्टाग्राम जरूर फॉलो कर लें, क्योंकि MCQ प्रश्न इंस्टाग्राम पर ही अपलोड किए जाते हैं। सिंधु घाटी से बाकी MCQ प्रश्न इंस्टाग्राम पर ही अपलोड किए जाएंगे, ताकि एक भी प्रश्न ना छूट सके, क्योंकि सभी प्रश्न एक लेक्चर में लेना दोस्तों उसमें इंक्लूड करना थोड़ा सा मुश्किल रहता है। आगे चलेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे दोस्तों। भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा था? तो आपको याद रखना है दोस्तों हड़प्पा था। और दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में बन चुका है, तो जो इसका बिल्कुल सही आंसर है हड़प्पा, मोहनजोदड़ो नहीं होगा। आगे चलेंगे, भारत में चांदी की उपलब्धता के साक्ष्य कहाँ पे मिले हैं दोस्तों, यानी कि चांदी के प्रमाण कहाँ से मिले हैं दोस्तों? तो आपको याद रखना है हड़प्पा की संस्कृति में मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। मांडा किस नदी पर स्थित है? तो ये आपको याद रखना है चिनाब नदी पर स्थित है। अगर दोस्तों क्वेश्चन आपको इस टाइप का आता है कि रोपड़ किस नदी के किनारे स्थित है, तो आपको याद रखना है सतलुज, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। अगर रोपड़ की बात की जाएगी दोस्तों तो इसकी जो खोज थी वो किसने की थी? तो आपको ये भी याद रखना है यज्ञदत्त शर्मा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। हड़प्पा की सभ्यता का प्रमुख स्थल रोपड़ किस नदी पर स्थित है? तो आपको याद रखना है सतलुज नदी, जैसे कि मैंने आपको क्लियर किया। हड़प्पा में एक अच्छा जल प्रबंधन का पता चलता है, कहाँ से पता चलता है दोस्तों? तो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा धोलावीरा। आगे चलेंगे दोस्तों, आगे देखते हैं किस टाइप के क्वेश्चंस हैं। सिंधु सभ्यता के लोग मिट्टी के बर्तनों पर किस रंग का प्रयोग करते थे? तो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा लाल रंग। और दोस्तों MockTest में सिंधु घाटी से रिलेटेड प्रश्न आज टेस्ट नंबर #110 में दोस्तों पूछे जाएंगे। वहां पे दोस्तों आप खुद एनालाइज कर लेना कौन से क्वेश्चंस गलत हो रहे हैं, कौन से ठीक, क्या आप स्कोर गेन कर रहे हो और कौन। और दोस्तों वीकली MockTest विनर के नाम इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर भी अपलोड किए जाते हैं और मंथली विनर के प्राइस भी दिए जाते हैं। ऐसी कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो जाए, इंस्टाग्राम को आज ही फॉलो कर ले। MockTest दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो MockTest आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे दोस्तों आपका एग्ज़ाम क्रैक करने में। आगे चलेंगे, सिंधु घाटी का सभ्यता की खोज में जिन दो भारतीय लोगों के नाम जुड़े हैं वे कौन है? तो आपको याद रखना है दयाराम साहनी और आर.डी. बनर्जी, यानी कि राखल दास बनर्जी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे।
सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख फसल कौन थी? तो आपको याद रखना है गेहूं और जौ। ठीक है दोस्तों, तो चावल नहीं थी, ये भी ऑप्शन में रहते हैं दोस्तों, तो आपको याद रखना है गेहूं और जौ जो सबसे ज़्यादा प्रमुख फसल थी। चावल के भी दोस्तों प्रमाण मिले हैं, लेकिन अगर यहाँ पे प्रमुख फसल की बात की गई है तो जौ और गेहूं इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। आगे चलेंगे, हड़प्पा की समकालीन सभ्यता रंगपुर कहाँ स्थित है? तो आपको याद रखना है दोस्तों ये सौराष्ट्र में स्थित है। ठीक है, आगे चलेंगे, आगे देखते हैं किस टाइप के क्वेश्चंस हैं। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की खुदाई किसने करवाई थी? तो आपको ये नाम याद रखना है, सर जॉन मार्शल ने करवाई थी। हड़प्पा की सभ्यता में मोहरें किससे बनी हुई थी? तो ये काफ़ी आईएमपी है दोस्तों, सेल खड़ी से बनी हुई थी। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा ये आईएमपी क्वेश्चन है दोस्तों जो आपके सामने रखे जा रहे हैं, और यहाँ से दोस्तों आपका पूरा का पूरा कंसेप्ट भी क्लियर हो रहा है जो सिंधु सभ्यता से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। आगे चलेंगे, किस स्थान से नृत्य मुद्रा वाली स्थिति की कांस्य मूर्ति प्राप्त हुई है? तो ये आपको याद रखना है मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। मोहनजोदड़ो इस समय कहाँ स्थित है? तो आपको याद रखना है सिंध पाकिस्तान में स्थित है। हड़प्पा वासियों ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया था? तो आपको याद रखना है दोस्तों तांबे का प्रयोग किया था। आगे चलेंगे, स्वतंत्रता के बाद भारत में हड़प्पा के युग के स्थानों की खोज सबसे अधिक किस राज्य में हुई? तो आपको याद रखना है दोस्तों गुजरात में सबसे ज़्यादा खुदाई की गई है। आगे चलेंगे, हड़प्पा के निवासी किस धातु से परिचित नहीं थे? लोहे से वो दोस्तों परिचित नहीं थे। जितनी भी बार खुदाई हुई है लोहे के अब तक कोई भी प्रमाण नहीं मिले हैं। तो इससे ज्ञात होता है कि हड़प्पावासी लोहे धातु से अभी तक परिचित नहीं थे। हड़प्पा का प्रमुख नगर कालीबंगन किस राज्य में है? तो जैसे कि मैंने आपको क्लियर किया राजस्थान में है। हड़प्पा के निवासी किस खेल में रुचि रखते थे? तो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा शतरंज। आगे चलेंगे, हड़प्पा के किस नगर को सिंध का बाग कहा जाता है? तो आपको याद रखना है दोस्तों मोहनजोदड़ो को ही कहा जाता है। मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ है दोस्तों मृतकों का टीला। हड़प्पा के निवासी घरों एवं नगरों के विन्यास के लिए किस पद्धति को अपनाते थे? तो इसका बिल्कुल सही आंसर होगा ग्रिड पद्धति को। और दोस्तों MockTest की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। MockTest जितना आपके एग्जाम में रोल प्ले करेंगे एग्जाम क्रैक करने के लिए। टेस्ट लिंक दोस्तों आपको व्हाट्सएप के जरिए दिए जाते हैं, डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर दिया गया है और INSTAGRAM link भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या आप INSTAGRAM पर HPGK hub search करके आप डायरेक्ट वहाँ से भी दोस्तों HPGK hub को फॉलो कर सकते हैं। PDF notes, mock test paper, question paper के ये सभी दोस्तों आपको मिलेंगे व्हाट्सएप के जरिए। और INSTAGRAM को फॉलो करना ना भूलें, क्योंकि जितने भी क्वेश्चन सिंधु सभ्यता से जो दोस्तों छूट गए हैं या बाकी इंक्लूड नहीं किए गए हैं वो आपको INSTAGRAM पर मिल जाएंगे। और आज रात दोस्तों 9 बजे डेली जो टेस्ट लगता है, mock test paper, online mock test paper रहता है दोस्तों। #110 जो सीरियल नंबर रहेगा आज, इसका सिंधु घाटी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। आप वहाँ पे खुद एनालाइज कर सकते हैं कौन से क्वेश्चंस गलत हैं, कौन से सही क्वेश्चंस आप कर रहे हैं। यानी कि दोस्तों आपका पूरा का पूरा, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ऐसी तैयारी करिए जहाँ पे दोस्तों आप अपने आप को आने वाले 5 या 6 महीनों में कोई भी एग्ज़ाम क्रैक करने वाला खुद को बना सको। तो इसी के साथ दोस्तों धन्यवाद।